Hello friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपनी किसी भी YouTube video में किसी भी लिंक को कैसे शेयर कर सकते हैं, चाहे वो कोई सोशल मीडिया का लिंक हो या फिर आप किसी वेबसाइट के बारे में बता रहे हो तो उसका लिंक आप कैसे शेयर कर सकते हैं, या फिर किसी एप्लीकेशन के बारे में आप बता रहे हैं, सिखा रहे हैं तो उसका लिंक आप अपनी वीडियो में कैसे शेयर कर सकते हैं। ये सब हमें डिस्क्रिप्शन के अंदर ये लिंक शेयर करना है। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। इसमें सबसे पहले आपको वाई टी स्टूडियो की जो एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। तो मैं सबसे पहले वाई टी स्टूडियो के अंदर जाता हूँ और आपको किसी भी YouTube video का सबसे पहले लिंक कैसे शेयर करना है अपनी वीडियो में वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे आप अपनी किसी दूसरी वीडियो का लिंक इसमें शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको सबसे पहले वीडियोस वाले सेक्शन पे आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पे कोई भी वीडियो सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे मान लीजिए आपको जिसका लिंक शेयर करना है, जैसे मुझे इस वाली वीडियो का लिंक शेयर करना है सेकंड वाली का फर्स्ट में, तो मैं सेकंड वाली वीडियो पे क्लिक करूँगा। उसके बाद यहाँ से आपको ऊपर तीन ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। सबसे पहला एडिट का है, फिर शेयर का है और यूट्यूब का है। तो मैं सेकंड वाले पे क्लिक करूँगा। उस पर क्लिक करते ही इस तरीके से आपके सामने ओपन हो जाएगा ये। उसके बाद मैं यहाँ से कॉपी टू क्लिपबोर्ड इसमें सेलेक्ट कर लूँगा। तो अब इसका लिंक कॉपी हो गया है। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाएंगे और यहाँ से पहली वाली वीडियो को ओपन करेंगे जिसके अंदर हमें ये लिंक लगाना है। तो यहाँ से हम एडिट पे जाएंगे। एडिट में जाने के बाद हमें यहाँ सबसे ऊपर ये पेंसिल का ये जो आइकन दिख रहा है आपको, बेस्ट टैबलेट लिखा हुआ है, जिसमें इस वाले पे क्लिक करना है। ये डिस्क्रिप्शन है, आप देख सकते हैं। तो हमें यहाँ पे नीचे किसी दूसरी वीडियो का लिंक डालना है तो वो हमें यहाँ पे पेस्ट कर देना है। मैंने ये पेस्ट कर दिया, आप देख सकते हैं ये उस वीडियो का लिंक है जो मैंने अभी कॉपी किया था। ठीक है, उसके बाद आपको बैक आ जाना है और यहाँ से आप जैसे ही सेव करेंगे तो ये लिंक आपके description box में सेव हो जाएगा। अब मैं आपको सोशल मीडिया लिंक्स को इसमें ऐड करना सिखाता हूँ। तो हमें सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र के अंदर चले जाना है। अपना क्रोम ब्राउज़र मेरा यहाँ पे है, ये मैंने ओपन कर लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे सोशल मीडिया जैसे इंस्टाग्राम है, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे टाइप करना है W W W dot Instagram dot com. ठीक है, इस तरीके से टाइप करना है।
तो ये कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। ठीक है, लॉगिन या साइन अप मांग रहा है, पर इसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। हमें क्या करना है, इस जो ऊपर लिंक है इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ से ये एडिट का ऑप्शन इसमें आ रहा है थर्ड नंबर पे, इस एडिट पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपना यूज़र नेम यहाँ पे हमें डाल देना है। जैसे मैं अपना यूज़र नेम यहाँ पे डाल देता हूँ। ठीक है, उसके बाद गो पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं मेरी प्रोफाइल यहाँ पे खुल चुकी है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस ऊपर लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ से ये कॉपी का ऑप्शन है सबसे पहला, इस पे क्लिक कर देना है। तो ये लिंक आपका कॉपी हो गया यहाँ से। उसके बाद हमें बैक आ जाना है, इसको हम बैक कर देंगे, यहाँ से बैक आ जाएंगे। ये लिंक कॉपी हो चुका है हमारा। ठीक है, अब हम अपने उसी टैब में आ जाएंगे वाइट स्टूडियो वाले में, और जिस वीडियो में हमें डालना है वहाँ पे उस वीडियो को यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे मैं बैक करके दिखाता हूँ आपको, जैसे किसी भी वीडियो में हमें डालना है तो हम उस वीडियो को क्लिक करेंगे। उसके बाद एडिट में जाएंगे ऊपर, उसके बाद उसके डिस्क्रिप्शन में जो सबसे टाइटल के बाद आता है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हम वो लिंक पेस्ट कर देंगे। ठीक है, तो ये इस तरीके से ये इंस्टाग्राम का लिंक यहाँ पे आ गया है। अब दोबारा उसी टैब के अंदर जाएंगे क्रोम के। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको फेसबुक का दिखाता हूँ, W W W dot Facebook dot com. इसमें भी आपको स्लैश में अपना नाम लिख देना है। उसके बाद एंटर कर देना है या गो कर सकते हैं आप। इस पे जैसे ही आप करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरे फेसबुक का जो पेज है वो यहाँ पे आ चुका है। तो हमें क्या करना है, इस लिंक के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है। उसके बाद हमें उसी टैब के अंदर चले जाना है वाइट स्टूडियो में। यहाँ पे इंस्टाग्राम का कॉपी हो गया, इसमें एंटर करके नीचे यहाँ पे पेस्ट कर देना है उसको। ये हमारा फेसबुक का लिंक हो गया। अब दोबारा हमें इसी क्रोम ब्राउज़र के अंदर जाना है। यहाँ पे हमें अब ट्विटर का डालना है, तो यहाँ पे हम ट्विटर का W W W dot Twitter dot com और यहाँ पे अपनी प्रोफाइल का नाम डाल देना है। ठीक है, इसी तरीके से आपका ट्विटर का भी लिंक यहाँ से फिर उसे कॉपी कर लेना है। ठीक है, ट्विटर का भी इसी तरह हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद मैं आपको इसमें किसी वेबसाइट का लिंक कॉपी करना बता देता हूँ। जैसे आपको कोई भी गूगल पे कोई भी वेबसाइट है, जैसे मैं कोई भी एक वेबसाइट आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, हम्म, जैसे ये क्रिकबज ही है, क्रिकबज पे क्लिक करेंगे, डब्ल्यू ये वेबसाइट खुल जाएगी आपके सामने कुछ इस तरीके से। उसके बाद आपको यहाँ पे इस पे क्लिक करना है लिंक पे, और यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है। उसके बाद आपको वापस वाई टी स्टूडियो में आना है और जहाँ पे जिस वीडियो में आपको ये लिंक लगाना है वहाँ पे उसे एंटर करके ऐसे पेस्ट कर देना है। तो ये वाली वेबसाइट आ गई, जो भी इस पर क्लिक करेगा वो सीधा डायरेक्ट आपकी उस वेबसाइट पे चला जाएगा। इस तरीके से आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यहाँ से आपको सेव कर देना है। सेव करते ही ये सारे लिंक्स यहाँ पे सेव हो जाएंगे। ठीक है, बैक आ जाता हूँ, मुझे अभी सेव नहीं करना है, ये मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें। उसके बाद आपको इसमें जैसे मान लीजिए कोई एप्लीकेशन के बारे में आप बता रहे हैं, तो एप्लीकेशन का लिंक कैसे शेयर करना है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, प्ले स्टोर ये आपके पास है, प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर आप जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको जिस एप्लीकेशन के बारे में बताना है, जैसे कोई व्हाट्सएप ही है, जैसे व्हाट्सएप एप्लीकेशन है, इसके बारे में आप बता रहे हैं, तो इसका लिंक आप इस तरीके से आ जाएगा। ये यहाँ पे कोई भी व्हाट्सएप मैसेंजर आप ओपन कर लेंगे जैसे, तो यहाँ से इसका लिंक आपको कैसे कॉपी करना है, यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में आप देख सकते हैं, यहाँ पे थ्री डॉट्स दे रखे हैं, इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको शेयर का ऑप्शन मिल रहा है, शेयर पे क्लिक करना है। शेयर पे क्लिक करते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे कॉपी टू क्लिपबोर्ड आ गया है, तो हमें इस पर क्लिक करना है। कॉपी टू क्लिपबोर्ड करते ही ये कॉपी हो जाएगा। उसके बाद हमें बैक आ जाना है और अपनी वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन के अंदर आ जाना है। जिस भी वीडियो में हम लगाना चाहते हैं, यहाँ से थ्री डॉट्स पे क्लिक करके वीडियोस में आ जाना है। यहाँ पे हम जो भी वीडियो में लगाना चाहते हैं उस पर, जैसे मैं सेकंड वाले पे लगा के दिखाता हूँ, इसमें आ जाना है। उसके बाद यहाँ पे पेंसिल वाले पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको टाइटल है, ये डिस्क्रिप्शन है, डिस्क्रिप्शन वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देना है। ठीक है, तो इस तरीके से ये लिंक आ गया। जैसे हम किसी एप्लीकेशन के बारे में बताते हैं कि इससे ये कर सकते हैं, तो उसका लिंक हम इस तरीके से शेयर करते हैं, जिससे आपके चैनल को भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से फिर हमें यहाँ पे बैक करके यहाँ से सेव जैसे ही हम करेंगे तो ये लिंक इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा। तो कोई भी इस पर क्लिक करके जैसे इस पर क्लिक करेगा तो वो डायरेक्ट प्ले स्टोर में चला जाएगा और वहाँ से वो उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकता है। तो इस तरीके से अभी मुझे ये सेव नहीं करना, तो मुझे ये डिस्कार्ड कर देना है। मैंने आपको समझाने के लिए सिर्फ करके दिखाया था प्रैक्टिकल। तो इस तरीके से आप अपनी किसी भी YouTube videos में किसी भी लिंक को, चाहे वो कोई YouTube video का लिंक हो या फिर कोई सोशल मीडिया का लिंक हो, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर या कोई और किसी भी तरह का लिंक, कोई भी एप्लीकेशन या वेबसाइट का लिंक शेयर कर सकते हैं, यहाँ पे लगा सकते हैं, डाल सकते हैं इसके अंदर।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.